Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
चीन लगातार अपने कई कारनामों के कारण में न्यूज़ में बना ही रहता है और जैसा कि आप जानते हैं कि चीन की बढ़ती महत्वाकांक्षा उसको लगातार अलग-अलग देशों के साथ में कॉन्फ्रंटेशन में आके खड़ा कर देती है, जहां पर एक तरफ चीन अपनी इकोनॉमिक पावर को लगातार बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, वहीं पर दूसरी तरफ चाइना अपनी मिलिट्री पावर को भी इंक्रीज करने में लगा है और मिलिट्री पावर को इंक्रीज करने की कड़ी में वो विश्व के अंदर में अलग-अलग जगह पर अपने मिलिट्री बेसिस को स्टैब्लिश कर रहा है। तो आखिर ये मिलिट्री बेसिस कहाँ कहाँ पर स्टैब्लिश हो रहे हैं, इनके क्या मायने हैं और इसका इम्पैक्ट भारत के ऊपर में क्या हो सकता है, ये सारी चीज़ें जानेंगे डिटेल में इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही खास इंफॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ में शेयर करना चाहता हूं कि अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो इससे बेहतरीन मौका आपको नहीं मिलेगा कि रुपए के प्राइस में आपको studyiq ias एक ऐसा कोर्स प्रोवाइड करा रहा है जहां पर आपको प्रीलिम्स से लेकर Interview तक किसी भी चीज़ की टेंशन नहीं लेनी है, चाहे वो हैंड रिटन नोट्स हो, चाहे वो क्लास नोट्स हो, चाहे वो टेस्ट सीरीज हो और साथ में ही एक डेडिकेटेड मेंटोर हो। ये सब कुछ आपको मिलने वाला है, तो इस पे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये ऑफर लिमिटेड समय के लिए, 15 अगस्त के बाद में इसका प्राइस इंक्रीज हो जाएगा, तो आप सभी PRT live code use करके इसमें एनरोल करिए। तो आगे बढ़ते हैं अपनी खबर की तरफ में। तो जैसा कि आप जानते हैं, मैंने आपको बताया कि अलग-अलग रिपोर्ट्स चाइना के बारे में लगातार न्यूज़ में आती रहती हैं और उसी कड़ी में एक रिपोर्ट आई है जिसको हम कहते हैं harbouring global ambitions, China's port footprint and implications of future overseas naval bases, जिसके अंदर में बताया गया कि चीन की जो कंपनीज हैं लगभग 30 बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर रही हैं डिफरेंट डिफरेंट 78 पोर्ट्स में वर्ल्ड के अंदर में। और इस रिपोर्ट के अंदर में उन्होंने एनालिसिस करने की कोशिश करी कि ये आखिर पोर्ट्स जो हैं कैसे कैसे स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर हैं और इनकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो एक अगर आप मोटा-मोटा ऊपरी तौर पर देखने की कोशिश करें तो ये मैप मैंने आपके सामने रखा है कि चाइना आप अगर देखेंगे तो वहां पर अपने कहां-कहां पर अपने बेसिस को स्टैब्लिश करना चाहता है। यहां से अगर हम शुरू करें पाकिस्तान, आप यूएई को देख सकते हैं, आप जिबूटी को देख सकते हैं, आप वहां पर सेशल्स को देख सकते हैं, श्रीलंका जो कि लगातार न्यूज़ में बना हुआ है यहां पर अपने बेस को स्टैब्लिश करना चाहता है, कंबोडिया यहां पर अपने बेस को स्टैब्लिश करना चाहता है, वनातु आइलैंड, सोलोमन आइलैंड, ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पर चीन अपने बेस को स्टैब्लिश नहीं करना चाहता है। उसके पीछे एक कारण है। अगर आप चीन का जो ट्रेड रूट है उसको देखें तो जनरली ट्रेड इस रास्ते से या इस रास्ते से होता है और ये है मलक्का स्ट्रेट। तो चीन को हमेशा ये चिंता रहती है कि अगर इस वाले रूट को ब्लॉक कर दिया जाए तो चीन ट्रेड कहाँ से करेगा? और इसी कारण से देखिए चीन हमेशा ये कहता है कि हम ट्रेड के लिए क्या करना चाहते हैं, अलग-अलग रूट्स को स्टैब्लिश करना चाहते हैं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ ट्रेड ही एक मात्र उसका क्या है, ऑप्शन नहीं है, बल्कि वो दूसरे देशों को क्या है, एनसर्कल करना चाहता है। और दूसरे देशों में सबसे इंपॉर्टेंट कौन है, भारत। उसको सबसे बड़ी चिंता ये है कि अगर इस एरिया में, इस रीजन के अंदर में उसका कॉन्फ्लिक्ट होता है तो चीन क्या कर सकता है, उसके इस रास्ते को यूएस खास तौर पे चीन को ये चिंता है कि यूएस इस रास्ते पर क्या कर सकता है, उनका जो ट्रेड रूट है उसको क्या कर सकता है, ब्लॉक कर सकता है। तो इसी कड़ी में आपको ध्यान होगा कि CPEC China Pakistan economic corridor को भी वो क्या कर रहा है, पाकिस्तान के अंदर में ग्वादर पोर्ट को बनाकर यहाँ से ट्रेड रूट को स्टैब्लिश कर रहा है, जिससे वो इधर की तरफ में जा सके। साथ में वो अलग-अलग लोकेशंस में, जैसे अगर इस रूट को आप देखें, ये ट्रेड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर जिबूटी पर क्या कर रहा है, अपने एक बेस को बना रहा है। अगर ऑयल के मामले में देखा जाए तो यहाँ पर क्या कर रहा है, अपने एक बेस को बना रहा है, जिससे वो क्या कर सके, जो इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है, जो इंपॉर्टेंट नेवल रूट हैं, उनको क्या कर सके, वो कंट्रोल कर सके। तो ये मैंने आपको मोटा-मोटा एक ओवर बैकग्राउंड दिया। तो अगर आप देखने की कोशिश करें तो आठ बहुत इंपॉर्टेंट जो हैं पोर्ट्स को इन्होंने डिस्कस किया है। जैसे हम्बनटोटा पोर्ट श्रीलंका के अंदर में, ये बहुत लगातार न्यूज़ में बना हुआ है, पिछले साल से ही बना हुआ है। भारत ने काफ़ी कुछ के ऊपर में ऑब्जेक्शन भी उठाया, इसके बारे में अभी डिटेल में जानेंगे। आप ग्विनिया में देख सकते हैं, सेंट्रल अफ्रीका में देख सकते हैं, ग्वादर पोर्ट पाकिस्तान के अंदर में, इसके ऊपर में भी भारत ने ब्रिक्स के अंदर में भी, एससीओ के अंदर में भी काफ़ी बार क्या किया है, ऑब्जेक्शन किया है। क्रिबी कैमरून में देखें, कंबोडिया, अब आप सोचिए कंबोडिया के अंदर में अगर नेवल बेस चीन अपना बनाता है तो हमारे लिए कितना बड़ा कंसर्न हो सकता है। मोजाम्बिक हो, वनातु आइलैंड हो, आप साउथ पैसिफिक ओशन हो, आप मॉरिटानिया हो, आप लोकेशंस देखिए, ये सारी के सारी लोकेशंस क्या हैं, स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, दोनों पर्सपेक्टिव से, इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी और मिलिट्री के भी पर्सपेक्टिव से। तो आप अगर चीन को जानते ही हैं, वो न्यूज़ में बना हुआ है और बना रहेगा। और वहाँ पर वो क्या कर रहा है, जैसे चीन तो ये क्लेम करता है कि हम ये जो आ, क्या कर रहे हैं, पोर्ट बना रहे हैं, ये एक्चुअल में हम क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं। हमारे यहाँ पर कोई मंशा नहीं है कि इन इंफ्रास्ट्रक्चर्स को हम क्या करेंगे, मिलिट्री के लिए यूज़ करेंगे। लेकिन आप सभी जानते हैं कि चीन की एक बहुत ही शानदार एक पॉलिसी है, डेट पॉलिसी। इसको मैं शानदार इसलिए कहूँगा क्योंकि वो क्या करता है, जो वल्नरेबल नेशंस हैं उनको आइडेंटिफाई करता है और वहाँ पर लगातार क्या करता है, फाइनेंसिंग करता है और इतना उधार दे देता है कि आने वाले समय पर वो क्या है, उस उधारी वाले पैसे को वापस कर ही ना पाएँ। और उस जब पैसे को वो वापस नहीं कर पाते हैं तो इम्पॉर्टेंट जो लोकेशंस होती है उनका क्या है, एक्वायर कर लेता है, उनको टेक ओवर कर लेता है कौन, चाइना। फॉर एग्जाम्पल आपका श्रीलंका का हम्बनटोटा पोर्ट, आप मालदीव्स का भी एग्जाम्पल ऐसे ले सकते हैं। दूसरा मैंने एग्जाम्पल दिया कि आपको चीन क्या है, कंबोडिया के अंदर में भी अपने नेवल बेस को क्या है बनाने की कोशिश कर रहा है। और तो अगर आप देखेंगे कंबोडिया के अंदर में, ये देखिए ये रहा कंबोडिया, कंबोडिया के अंदर में जब और आप जूम करेंगे तो ये आएगा गल्फ ऑफ थाईलैंड। यहाँ पर देखिए रियाम नेवल बेस, और ये जो पहले कई बार क्वेश्चन किया गया कि यहाँ पर क्या चाइना अपनी प्रेजेंस को बना रहा है, तो उन्होंने कहा कि नहीं यहाँ पर चाइना कुछ नहीं कर रहा। लेकिन जब सैटेलाइट की इमेजेस देखी गई, उसको और क्लोजली मॉनिटर किया गया, तो यहाँ पर क्लियरली पता चलता है कि चाइना अपने नेवी के लिए बेस बना रहा है, ना कि कोई ट्रेडिंग पोर्ट बना रहा है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, बल्कि क्या है नेवी से रिलेटेड। ये आप देखिए ना अंडर कंस्ट्रक्शन हो रहा है, आपका सबमर्ज कंस्ट्रक्शन है, लगातार हो रहा है। आने वाले समय में धीरे धीरे यहाँ पर जो एक्टिविटी है वो भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। अब आप कंबोडिया के लोकेशन जो मैंने आपको मैप में दिखाया, आप उसकी लोकेशन को देख सकते हैं कि इंडिया के कितना पास में है। दूसरे अगर देखा जाए तो बांग्लादेश और म्यांमार, इन दो देशों को भी चाइना क्या कर रहा है, अपनी बहुत ज़्यादा क्या कर रहा है, इनकी पॉसिबिलिटीज़ को भी खंगाल रहा है, वहाँ पर भी उनके साथ में इंगेज है कि वहाँ पर कैसे चाइनीज़ नेवल बेस को बनाया जाए। अब म्यांमार क्यों वल्नरेबल हो जाता है, क्योंकि म्यांमार में क्या हुआ है, कूप हुआ है, तख्ता पलट हुआ है, और तख्ता पलट के बाद में वहाँ की आर्मी ने, जिसका नाम क्या है ततमादव, उसने क्या किया है, वहाँ को म्यांमार को कंट्रोल कर लिया। और जैसे ही म्यांमार में तख्ता पलट हुआ, यूएस ने क्या किया था, सैंक्शंस लगा दिए थे म्यांमार के ऊपर में, और उन सैंक्शंस के दौरान में सबसे ज़्यादा हेल्प किसने करी म्यांमार की, चाइना ने करी। तो इसलिए भी क्या है, चाइना के ऑटोमेटिकली बाइक क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाता है। अब ये चीज़ आप समझने में इससे कोई भी मतलब कहते हैं ना, ना समझ भी इस चीज़ को समझ सकता है कि चाइना अपनी जो मिलिट्री बेसेस हैं वो साउथ एशियन कंट्रीज़ में क्यों इंक्रीज करना चाहता है। क्यों? क्योंकि वो इंडिया को एज ए पोटेंशियल बहुत सीरियस कॉम्पिटिटर के रूप में देखता है और वो चाहता है कि कैसे भारत के ऊपर में प्रेशर को बनाया जाए। उसी कड़ी में उसका एक और बहुत एम्बिशियस प्लान है, China Pakistan economic corridor, CPEC जिसको बोला जाता है, जो पाकिस्तान और साथ में आपके जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, जो कि भारत का अभिन्न अंग है, वहां से होकर गुजरता है। अगर मैं मैप पे आपको दिखाऊं तो आप ये देख सकते हैं कि ये चीन के अंदर में ये रहा, यहाँ पर कशगर से ये ग्वादर, यहाँ पर अरेबियन सी है। अब ये जो ये हिस्सा है ये क्या है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, ये भारत का अभिन्न अंग है और इसके लिए भारत ने कई बार ऑब्जेक्शन भी किया है और इंडिया ने क्लियरली ये कहा है कि आप यहाँ पर जो भी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं ये आप अपने रिस्क पर कर रहे हैं, क्योंकि ये भारत का हिस्सा है और कभी भी किसी भी समय हम इसको क्या करेंगे, टेक कर सकते हैं, दोबारा से दोबारा वापस ले सकते हैं। तो आप अपने रिस्क पे कंस्ट्रक्शन करें। और अभी हाल ही में यानी कि 2023 में जो एससीओ की मीटिंग हुई थी वहां पर भी भारत ने क्या किया, इसके ऊपर में कंस्ट्रक्शन के लिए वार्न किया। अब इसकी जो लोकेशन है मैंने ऑलरेडी आपको बताया कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक जो कॉरिडोर है वो चाइना की जो कैपेसिटी है उसको इंक्रीज करेगा। अगर वो जो ट्रेडिशनल जो रूट है वो अगर ब्लॉक हो जाता है तो क्या है, चाइना इस वाले रूट को यूज़ कर सकता है अपने नेशन के अंदर में सप्लाईज को लगातार बनाए रखने के अंदर, ठीक है। तो आप अगर देखेंगे, और ये पाकिस्तान के साथ में तो उनके कोलैबोरेशन को इंक्रीज कर ही रहा है। तो ग्वादर पोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट क्या कर सकता है, हेल्प कर सकता है चाइना को इस एरिया के अंदर में क्या है, अपने स्ट्रेटेजिक जो पोजीशन है उसको और ज़्यादा स्ट्रांग करने के अंदर में। जैसा कि मैंने आपको बताया मलक्का वाला जो स्ट्रेट है, अगर यूएस उसको ब्लॉक कर देता है सिंगापुर और मलेशिया के बीच के अंदर में, तो क्या है ये सप्लाई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रूट हो जाएगा। तो इसके अंदर में पता है आपको गैस की पाइपलाइन, आपका क्या है रोड, रेलवे, बहुत सारी चीज़ें क्या है डेवलप की जा रही हैं। और चाइना ने इसी कॉरिडोर के तहत में पाकिस्तान ने बहुत ही करोड़ों रुपया क्या किया इसमें इन्वेस्ट कर दिया है। और इंडिया के लिए बहुत बड़ा कंसर्न था, इसीलिए भारत ने क्या किया, भारत ने ईरान के साथ में, आपको पता होगा ईरान के अंदर में भी हमने क्या किया, चाबहार पोर्ट को डेवलप करने की कोशिश करी है। तो ये मैंने आपको बताया, ये देखिए ट्रेडिशनल रूट है, तो उसके ऑल्टरनेटिव के रूप में यहाँ से क्या है उसको वो डेवलप करना चाह रहा है कौन, चाइना पाकिस्तान के साथ। और ये इंडिया के लिए सिक्योरिटी का कंसर्न, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला भी, प्लस में आप ये देखिए इंडिया को एनसर्कल करने की भी कोशिश हो रही है। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो अगर बिगेस्ट ट्रेडर्स में देखा जाए तो चाइना के पास में अभी जो पोर्ट हैं वो यूएस और ब्रिटेन के मुकाबले अभी ज़्यादा नहीं है, मुकाबले ये बात कह रहा हूं, लेकिन इतनी ज़्यादा जगह पर डेवलपमेंट हो रही है कि एकदम से हो सकता है, एकदम से न्यूज़ आए कि इतने सारे पोर्ट्स क्या हैं, चीन ने इंटरनेशनल लेवल पर वर्ल्ड के अंदर में अलग अलग ओवरसीज मिलिट्री बेसिस बना लिए हैं। लेकिन चाइना लगातार क्या कर रहा है, अपने स्ट्रेटेजिक पोजीशंस को इंक्रीज कर रहा है। जैसे मैंने आपको बताया जिबूटी, जो कि ऑफिशियली एकमात्र क्या है उसका नेवल बेस है, और ये इतना इंपॉर्टेंट लोकेशन है कि ये आप ये मान लीजिए अगर इसको अगर वो कंट्रोल करने लग जाए तो वर्ल्ड के अंदर में जो ट्रेड रूट है, ऑयल रूट है, वो बहुत ज़्यादा क्या होगा, इससे इम्पैक्ट होगा ही होगा। और जिबूटी में देखिए वो अपने कितने सारे वहाँ पर जो उसके वॉरशिप्स हैं, अलग अलग बेसिस हैं, उनको क्या कर रहा है, बना रहा है। ये हमने क्या है उसकी एक इमेज, सैटेलाइट वाली इमेज वहाँ से लिया है। तो इंडिया के लिए क्या है, इंडिया जैसे जैसे देख रहा है, समझ रहा है, वो भी क्या कर रहा है, इसके काउंटर के अंदर में अलग अलग बेसिस को वो भी बनाने की कोशिश कर रहा है। तो अगर भारत को सबसे पहला इंडिकेशन जो चीन भारत के करीब आ रहा है वो नजर आता है कब, जब हम्बनटोटा पोर्ट पे, जिसको एज ए नेवल बेस बनाना चाहता है, वहां पर क्या किया चाइना ने अपना युआंग वैंग 5, जो कि उसका क्या है स्पाई शिप है, वो भेजा लास्ट ईयर।
अब श्रीलंका के ऊपर में आप सभी जानते हैं इतना ज़्यादा लोन कर रखा था और वो लोन ना रिपे कर पाने के कारण में क्या हुआ, हम्बनटोटा पोर्ट को ही क्या किया उन्होंने अपने पास में ही ले लिया, एक तरीके से लीज पर ले लिया। और श्रीलंका के साथ में चीन के जो रिश्ते हैं आप सभी जानते हैं, लगातार वहाँ पर वो इन्वेस्टमेंट कर रहा है, वहाँ पर गिफ्ट्स दे रहा है, जिससे श्रीलंका को क्या है कंट्रोल करने की वो कोशिश कर रहा है। अब श्रीलंका की जो पोजीशन है आप जानते हैं कि भारत के कितना करीब है, और इतना करीब होने के कारण में जो भारत का आप यहाँ पर जब आंध्र प्रदेश में देखते हैं, जब विशाखापट्टनम के अंदर में जाते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट क्या है, नेवल बेस है। और अगर उसके पास में श्रीलंका में यहाँ पर क्या है, ये जो हम्बनटोटा पोर्ट है, यहाँ पर अगर मान के चलिए कोई स्पाई शिप आ जाए जिसकी रडार की रेंज में ये पूरा का पूरा एरिया आ जाए, तो आप खुद सोचिए कितना बड़ा सिक्योरिटी का कंसर्न है। लेकिन मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि अगर यहाँ पर नेवल बेस बन गया तो डायरेक्ट सिक्योरिटी का कंसर्न भारत के लिए रहेगा ही रहेगा, जिसको भारत अवॉइड करना चाहता है। इसीलिए आप देखेंगे श्रीलंका के ऊपर में भारत लगातार नेगोशिएशन कर रहा है, बातचीत कर रहा है। इवन आज की भी ये खबर यही है कि श्रीलंका के अंदर में एक और वॉरशिप क्या है आया है। जब श्रीलंका इतने खराब इकोनॉमिक दौर से होके गुजर रहा है, वहां पर भारत लगातार श्रीलंका के अंदर में इन्वेस्टमेंट इसीलिए कर रहा है इस उम्मीद में कि श्रीलंका को एंटी इंडिया जो कहते हैं ना अप्रोच के लिए इस्तेमाल ना किया जा सके चाइना के द्वारा। और भारत ने बहुत सारी चीज़ें क्या करी हैं, काउंटर करने की भी कोशिश करी है। जैसे हम सेशल्स के अंदर में बना रहे हैं, मॉरिशस के अंदर में भी हम क्या कर रहे हैं, अपना कंट्रोल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये देख सकते हैं हम सेशल्स, मॉरिशस, हम क्या नाम है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज के पास जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको आप नोट कर सकते हैं, जैसे Strait of Malacca, Strait of Hormuz, यहाँ पर आप देख सकते हैं बाब अल मंदेब। तो ये आप सभी के सभी ये चीज़ें देख सकते हैं। और भारत ने क्या किया है, जैसे भारत को कोशिश करी ऐसे एनसर्कल करने की, तो इंडिया ने कोशिश करी है इस तरीके से क्या है चाइना को एनसर्कल करने की। जैसे हम सबांग पोर्ट, चांगी, फिर वियतनाम में, फिर जापान के अंदर में, फिर Mongolia, Chabahar port, Duqm port. जब यहाँ पर ये जिबूटी है तो यहाँ पर अब दुकम पोर्ट, ऐसी अजम्पशन आइलैंड, आगे लगा आइलैंड, सेशल्स, यहाँ पर भी क्या कर रहे हैं अपने प्रेजेंस को लगातार बढ़ा रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट और एक पोटेंशियल क्वेश्चन है आपके ना सिर्फ एग्जाम के लिए बल्कि भारत की सिक्योरिटी सॉवरेनिटी के लिए भी। तो आपके लिए मैं एक ओपन एंडेड क्वेश्चन छोड़कर जाना चाहता हूं कि क्या आपको लगता है कि भारत की क्या अप्रोच होनी चाहिए? क्या आपको ऐसा लगता है कि भारत ने कहीं देर तो नहीं कर दी? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आपके लिए ये भी है कि आप देखिए इस समय न्यूज़ में एक बहुत अलग पर्सपेक्टिव चलता है कि क्या हमें डिफेंस पर एक्सपेंडिचर करना चाहिए या फिर हमें जो हमारी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनके ऊपर में एक्सपेंडिचर करना चाहिए। तो आपके ओपिनियन में क्या है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर देखूंगा। तो I hope आप सभी ने वीडियो को एंजॉय किया होगा, और वीडियो को अगर एंजॉय किया है तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।